नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका दोस्त नरेंद्र पोरवाल आपके अपने YouTube channel Desh ki Saan Hamare kisan में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। किसान साथियों, वैसे तो हमने प्याज की पूरी फसल की जानकारी रोपाई से लेकर हार्वेस्टिंग तक और भंडारण में कैसे डालना है, कट्टों में भरना है तो क्या सावधानी रखनी है, जाली पर डाल रहे हैं तो क्या सावधानी रखनी है, फैन कौन सी कंपनी के कितने वाल्ट के कैसे लेने हैं, क्या-क्या सावधानी रखनी है उनको खरीदते समय, यह भी जो जानकारियाँ सब डाल दी हैं। जी वीडियो के माध्यम से सारे वीडियो हमने चैनल पर अपलोड कर दिए हैं, जिसमें कि प्याज कौन सी क्वालिटी का लेना है, कौन सी वेराइटी का लेना है, कौन सी क्वालिटी का अंदर नहीं डालना है, ऐसे तमाम वीडियो हमने डाल दिए हैं। पर कुछ किसान भाइयों के और हमारे मिलने वाले, हमारे चाहने वाले, हमारे सब्सक्राइबर, उनके लगातार कमेंट आ रहे हैं कि हम कितनी जगह में कितना प्याज स्टोर कर सकते हैं, यह जानकारी उनको चाहिए। और एक जानकारी चाहिए कि कितने स्क्वायर फीट के लिए या कितने प्याज के लिए कितने फैन लगाने हैं प्याज के भंडारण पे। तो इसकी आज पूरी संपूर्ण जानकारी इन दोनों चीज़ों पर देने वाले हैं। तो आप पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, जिससे कि आपको पूरी जानकारी समझ में आए। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, लाइक से हमारा हौसला बढ़ता है और हमें लगता है कि हमारी मेहनत अच्छी लग रही है आपको, और आप लाइक जरूर करें। और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक जानकारी को पहुंचाने के लिए आप व्हाट्सएप, फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स होते हैं उन पर शेयर भी ज़्यादा से ज़्यादा जरूर करें, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई जानकारी का लाभ लेंगे और हमारी मेहनत सफल होगी और हमारा आत्मविश्वास बढ़ता रहेगा और हम जल्दी जल्दी वीडियो लेकर आते रहेंगे। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चाहे खेती से संबंधित प्याज लहसुन की खेती या अन्य फसलों की खेती हो, मंडी भाव, फसल बीमा, मुआवजा राशि, मौसम और ख़ास करके प्याज लहसुन के भंडारण से संबंधित और मंडी भाव से संबंधित सभी जानकारियाँ जल्दी से जल्दी प्राप्त करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करने के लिए नीचे लाल बटन दिया गया है उस पर क्लिक करें और पास में लगा घंटी का बटन भी जरूर दबा दें, जिससे कि हम जैसे ही वीडियो डालेंगे आप तक तुरंत नोटिफिकेशन के माध्यम से हमारा वीडियो सबसे पहले आ जाएगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बिल्कुल ही निःशुल्क है, कोई भी इसका चार्ज नहीं है। तो आइए जानकारी शुरू करते हैं। तो किसान साथियों, सबसे पहला सवाल किसान साथियों का सबसे ज़्यादा आ रहा है कि हम कितनी जगह में कितना प्याज स्टोर कर सकते हैं। तो किसान साथियों, आपकी जगह जितनी है उतने में आप जैसे कि अंदाज लगा सकते हैं, जैसे आपका जितना स्क्वायर फीट कमरा है या जितने स्क्वायर फीट जगह होती है उतना आप जो है प्याज स्टोर कर सकते हैं। जैसे हम मान सकते हैं आपका 10 बाई 10 का कमरा है तो 10 का 10 में या मल्टीप्लाई करते हैं या गुणा करते हैं तो 100 उसका उत्तर आता है। तो यानी कि 10 बाई 10 का जो कमरा है उसमें आप 100 क्विंटल प्याज स्टोर कर सकते हो। अब उसको कितनी हाइट तक भरना है तो 100 फीट तक आप कर सकोगे। तो आपको साढ़े पाँच से छः फीट अगर आपकी हाइट तक भरोगे आप उसको 10 बाई 10 के कमरे को, तो आपका 100 क्विंटल प्याज आराम से आसानी से आ जाएगा। इसी प्रकार से एक और उदाहरण लेते हैं कि अगर आपका 20 बाई 20 का होल है, लंबा ज़्यादा है और चौड़ाई में भी है, तो उसमें आप।
400 क्विंटल के आसपास में आराम से प्याज की जो छः फीट, साढ़े पाँच, छः छः फीट तक हाइट पर भरकर 400 क्विंटल प्याज आराम से भंडारित कर सकते हैं। वह सुरक्षित भी रहेगा और उसमें लास्ट तक कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। ये तो बात हो गई कि आप कितना pyaj स्टोर कर सकते हो, तो इसका आपको समझ में आ ही गया होगा कि आपकी जो जगह है वह जितनी स्क्वायर फीट बन रही है, वर्ग फीट बन रही है, इतनी जो जगह जितनी स्क्वायर फीट बन रही है उतना ही क्विंटल आप pyaj storage कर सकते हो। अगर आपका टोटल एरिया 100 स्क्वायर फीट बन रहा है तो आप उसमें 100 क्विंटल साढ़े पाँच से छः फीट तक भर के 100 क्विंटल प्याज भंडारित कर सकते हो। अगर आपका 500 स्क्वायर फीट का टोटल एरिया बन रहा है तो आप उसमें 500 क्विंटल अच्छी तरह से साढ़े पाँच से छः फीट तक भर के प्याज को स्टोरेज कर सकते हैं। तो जितना स्क्वायर फीट आपका आता है उतना ही उसमें आप प्याज को भंडारित कर सकते हो, अगर आपको समझ में आ ही गया होगा। अगर इसमें आपको और भी कोई डाउट लग रहा है, आपके सवाल और भी मन में पैदा हो रहे हों, तो आप उसे कमेंट में पूछ सकते हो, आपके सवालों के जवाब तुरंत देंगे। ये तो बात हो गई कि आप कितनी जगह में कितना pyaj storage कर सकते हो या भंडारित कर सकते हो, ये तो सुरक्षित भंडारण की बात हो गई। अब आपको कितने स्क्वायर फीट में जगह में कितने फेन लगाने हैं या कितने क्विंटल प्याज के लिए कितने फेन पर्याप्त होते हैं, इस सवाल का अगर जवाब दे तो किसान साथियों, यह जो फेन लगाने का तरीका है या कितने फेन लगाएँ, यह आपकी प्याज की क्वालिटी के ऊपर, आपका भंडार गृह कहाँ पर है उसके हिसाब से निर्धारित होता है। अगर आपका जो भंडार गृह है वह हवादार स्थान पर है, गर्मी में काफ़ी ज़्यादा हवा वहाँ पर बाहर से ही लगती है, या आपने बड़ा गेट है आपके घर में और उसके आगे आपने जो उसका प्याज का भंडारण कर रखा है, वहाँ पर गर्मी में हम ऐसे डायरेक्ट भी हवा दे सकते हैं, तो वहाँ पर आप ज़्यादा क्वांटिटी में प्याज भरकर कम पंखे अगर लगाते हैं या फैन लगाते हैं तो भी चल जाएगा। पर अगर आपका जो गोदाम है या स्टोरेज है या भंडार गृह आपने काफ़ी अंदर बना रखा है, वहाँ पर डायरेक्टली प्याज की हवा, जो बाहर की हवा है वो प्याज को नहीं लग सकती है, तो वहाँ पर आपको बिल्कुल कम क्वांटिटी जब होती है तभी आपको फैन जो बहुत ज़्यादा फैन लगाने पड़ते हैं। तो अगर उसका हम समझें, सबसे पहले अगर हम क्विंटल के हिसाब से बात करें तो आप जो डेढ़ सौ यानी कि 150 क्विंटल के आसपास एक फैन के द्वारा ही आप स्टोरेज कर सकते हो। अगर आपका प्याज 150 क्विंटल के आसपास प्याज है या 170-80 क्विंटल है या 140 क्विंटल है, यानी कि हम मान सकते हैं कि 125 क्विंटल से लेकर 175 क्विंटल तक आपकी अगर प्याज है तो आपका काम एक ही फैन से हो जाएगा। और अगर आपके पास उससे अधिक प्याज है यानी कि 200 से ऊपर जा रही है या 250 क्विंटल के आसपास है, तो फिर आपको दो फैन आराम से लगाने पड़ेंगे, जिससे कि उनमें हवा अच्छे से पास होगी और दबाव कम बनेगा और अच्छे से आप जो है एयर को प्याज में होकर निकाल सकते हो।
ऐसे ही अगर आपका अगर खुली जगह में जो है भंडारण है या गर्मी में काफ़ी ज़्यादा हवा वहाँ पर लगती है या आपने खेत पर बना रखा है जहाँ पर आसपास से जो आसपास के प्याज हैं उनको काफ़ी ज़्यादा हवा मिल जाती है, आपको सिर्फ बीच वाले जो प्याज होते हैं उनको ही हवा देने की ज़रूरत होती है। तो ऐसे में आप काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में प्याज लेकर कम से कम फैन भी लगा सकते हो। अगर आपके यहाँ पर लाइट की समस्या है, बिजली कम उपलब्ध हो रही है या फिर आपको वहाँ पर वोल्टेज की समस्या आ रही है, तो आप अगर अधिक भंडारण कर रहे हो और आपने अगर ज़्यादा फैन लगा दिए हैं तो फिर वो चल नहीं पाएंगे। तो ऐसी समस्या से जो है जो किसान भाई हैं वो जूझते भी हैं, हम भी किसान हैं इसलिए दर्द समझ सकते हैं। तो अगर आपका भंडार गृह खेत पे है, काफ़ी ज़्यादा हवा बाहर की गर्मी में लगती है, तो उस समय आप जो ये क्वांटिटी एक फैन की है इसे 300 क्विंटल साढ़े तीन सौ क्विंटल तक भी ले जा सकते हैं। पर शर्त यही है कि वहाँ पर अगर बाहर से हवा लग रही है या बाहर से हवा मिल रही है तो फिर आप इतनी क्वांटिटी तक ले जाए, नहीं तो अगर आपकी वहाँ पर भंडार गृह में बाहर की हवा नहीं लगती है तो आपको 150 क्विंटल के आसपास ही प्याज रखना है और उसमें एक फैन लगाना है। अगर उससे अधिक है तो आप फिर फैन की क्वांटिटी बढ़ा सकते हो। तो फैन की बात हो गई क्विंटल के हिसाब से। अगर हम स्क्वायर फीट के हिसाब से फैन की बात करें तो आप जो 200 वर्ग फीट का जो एरिया होता है उसमें एक फैन लगा कर आसानी से भंडारण कर सकते हैं। अगर वह एरिया 225 स्क्वायर फीट है या 125 ये पिचहत्तर स्क्वायर फीट है तो ऐसी स्थिति में आप एक फैन लगा सकते हैं। अगर ज़्यादा क्वांटिटी आ रही है, स्क्वायर फीट ज़्यादा मात्रा में है, 500 स्क्वायर फीट के आसपास है, तो फिर आपको दो फैन लगाने पड़ेंगे। तो इस प्रकार से आप कर सकते हो, यानी कि 200 स्क्वायर फीट का एरिया है तो उसमें एक फैन लगा सकते हो। अब आपको देखना है कि इससे आपका कितना ज़्यादा है। अगर 200 स्क्वायर फीट से ज़्यादा ही हो रहा है, यानी कि 300 साढ़े तीन सौ स्क्वायर फीट के आसपास हो रहा है, तो फिर आपको फैन की क्वांटिटी बढ़ानी पड़ेगी और उसको दो करना पड़ेगा। अगर आपका 150 से 200 स्क्वायर फीट का अगर एरिया ही बन रहा है तो आप एक फैन आसानी से लगा सकते हैं। तो सिर्फ किसान साथियों, ये हमने अंदाज बताए हैं, उदाहरण बताए हैं, आप अपनी स्थिति के अनुसार इसको आगे पीछे कर सकते हो और समझ सकते हो कि कितने फैन हमें लगाने हैं। किसान साथियों, यह थी जानकारी कि प्याज भंडारण में कितने एरिया में कितना pyaj storage कर सकते हैं और कितने एरिया और कितने प्याज में हमें कितने फैन लगाने हैं। यह आपके सवालों के जवाब हमने दिए हैं। यह कमेंट काफ़ी ज़्यादा आ रहे थे इसलिए इस पर स्पेशल वीडियो बनाया है। अगर आपके और भी कोई सवाल हो तो आप कमेंट जरूर करें, अगर हमें ज़रूरी लगेगा तो हम वीडियो बनाएंगे, नहीं तो कमेंट में ही हम जवाब हाथों हाथ तो दे ही देते हैं। तो किसान साथियों, यह थी जानकारी, आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, कमेंट जरूर करें। अगर आपने वीडियो को पूरा देखा है तो जय हिंद कमेंट जरूर करें, जिससे हमें पता चल सके कि कौन-कौन किसान भाई हमारे वीडियो को पूरा अंत तक देखते हैं। और अगर खेती से संबंधित या मंडी भाव से संबंधित या प्याज भंडारण संबंधित आपके कोई सवाल या सुझाव हो तो आप कमेंट जरूर करें, जिससे हम आपके सवालों के जवाब भी हाथों हाथ देंगे। अगर आपके कोई सुझाव होंगे तो वह भी हम ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक पहुँचाने का प्रयास करेंगे।
तो किसान साथियों, आप कमेंट ज़रूर करें। कमेंट में आपके कोई भी सवाल हो तो आप बेझिझक पूछें, मैं आपको हाथों हाथ जवाब देने की कोशिश करूंगा। और आप हमारे चैनल पर जो भी वीडियो डाल रखे हैं प्याज भंडारण से संबंधित सारे वीडियो डाल रखे हैं कि आपको खेत से हार्वेस्टिंग कैसे करना है, हार्वेस्टिंग करके कैसे डालना है, उसके बाद में अंदर कब डालना है, जाली पर डालना है या कट्टों पर डालना है, कट्टों में रख रहे हैं तो क्या सावधानी रखनी है, जाली पर डाल रहे हैं तो क्या सावधानी रखनी है, कैसे ईंटें जमानी है, कैसे फेन लगाने हैं, सारी तमाम जानकारियां हमने चैनल पर अपलोड कर रखी हैं। आप वह भी जाकर जरूर देखें, उन्हें भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। और आप यह भी कमेंट जरूर करें कि आपका उत्पादन कैसा आया है, आपने कितने बीघे की या कितने एकड़ की प्याज लगाई है, आपने कितना प्याज उसमें से भंडारित किया है, कितना बेचा है, ऐसी तमाम जानकारियां आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट जरूर करें। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।